नमस्कार दोस्तों, Puja Shaktti चैनल में आप सभी मेरे भाइयों और बहनों का बहुत बहुत स्वागत है। सबसे पहले छठ पूजा के त्यौहार की आप सभी को ढेर सारी शुभकामनाएँ हों। छठी मैया आप सभी की पूजा स्वीकार करे तथा आपको बहुत सा आशीर्वाद देकर जाए। छठ पूजा के त्यौहार को महापर्व कहा जाता है। यह जो है दीपावली के छठे दिन से शुरुआत होती है, इसलिए इसे छठ पर्व कहा जाता है। ऐसी मान्यता है छठ पूजा के चार दिनों के दौरान सूर्य और छठी माता की पूजा करने वाले हर व्यक्ति की मनोकामना पूर्ण होती है। किस प्रकार की मनोकामनाएँ पूर्ण होती हैं आपकी? सूर्य और छठी मैया धन, दौलत, नौकरी, व्यापार, संतान, मकान, गाड़ी, सं, अच्छी आ, संतान का सुख पाना तथा अच्छी सेहत, जमीनी सुख, सभी प्रकार की जो मनोकामनाएँ हैं उन्हें पूर्ण करती हैं। जिसको संतान ना हो स्पेशली उनके लिए ये व्रत या ये पूजा करना बहुत शुभ होता है तथा ऐसा माना जाता है जो भी व्यक्ति छठी मैया को पूर्ण रूप से सच्चे मन से पुकारता है उन्हें जो है संतान का सुख प्राप्त होता है, ख़ासतौर पर पुत्र की प्राप्ति होती है। त्वचा संबंधी ये जो बीमारी है या चर्म रोग है उन्हें भी ठीक करती हैं। जो छठ व्रत नहीं कर पाते हैं भाई बहन, उनके लिए क्या विशेष प्रकार की सावधानियाँ रखनी चाहिए या वो किस प्रकार से छठी माता को प्रसन्न कर सकते हैं। सबसे पहले हम देखते हैं कि आपको जो है कब से ये व्रत करना है, किस प्रकार से शुरुआत करनी है। तो ये जो व्रत है 11 नवंबर से शुरू होगा। 13 नवंबर को डूबते सूरज की हमें पूजा करनी है तथा 14 नवंबर को जो है उगते सूर्य की पूजा करनी है। व्रत जो है संतान की सुख के लिए माना जाता है, सरकारी सुख के लिए माना जाता है, यानी सरकारी नौकरी के लिए जो है व्रत करना या छठी मैया की पूजा या सूर्य की पूजा करना बहुत शुभ होता है। इस समय पर हमें जो है सात्विकता का ध्यान रखना चाहिए, साफ सफाई का ध्यान रखना चाहिए, हमारे शारीरिक सफाई का ध्यान रखना चाहिए। साथ ही साथ जब हम घर की सफाई जैसे दीपावली के समय पर करते हैं, पूरा घर हमारा साफ सुथरा होता है, उसी प्रकार पे इन चार दिनों पर भी हमें जो है पूर्ण रूप से स्वच्छता जो है बरतनी चाहिए। अब जो व्यक्ति छठ नहीं कर पाते हैं वो अपनी मनोकामना किस प्रकार से पूरी करेंगे? तो चार दिन तक आप सूर्य की पूजा करें, सूर्य को तांबे के लोटे से गुड़ का जल अर्घ दें, सूर्य को धूप दीपक दिखाएं, सूर्य देव को फल, मिठाई, नारियल, लाल सिंदूर अर्पित करें। छठ दौरान आप जो है चारों ओर सफाई का ध्यान रखें। इसके अलावा आप किसी छठ व्रतधारी की सेवा और सहायता करें। ऐसा माना जाता है जो छठ का व्रत करते हैं अगर उनकी सेवा कर ली जाए या उन्हें प्रणाम किया जाए, उनका आशीर्वाद लिया जाए, तब भी आपको छठी मैया उतना ही फल देती हैं जितना कि आपको व्रत कर कर प्राप्त होता है। गुड़ और आटे की विशेष मिठाई जो कि केटवा ज़रूर बनाया जाता है, फिर इसे जो है गरीब बच्चों में ज़रूर बांटना चाहिए। ऐसा माना जाता है गरीब व्यक्ति को या जिन्हें सहायता हो, अगर उन्हें प्रसाद स्वरूप गुड़ की ये रोटी दी जाती है तो आपके जीवन में बहुत सा धन लाभ होता है, क्योंकि इस बार की जो छठ पूजा है बहुत विशेष महासंयोग लेकर आ रही है, तो इसे व्यर्थ ना गंवाएं। इस समय पर सूर्य देव की आराधना ज़रूर करें। इस समय पर हमें जो है लाल रंग के कपड़े ज़रूर पहनने चाहिए, ऐसा माना जाता है। अगर सरकारी नौकरी प्राप्त करना चाह रहे हैं या मुकदमे में विजय चाहते हैं, समाज में मान सम्मान चाहते हैं, राजनीतिक क्षेत्र में ऊंचाइयां प्राप्त करना चाहते हैं, तो लाल रंग के कपड़े इन चार दिनों में विशेष महत्व रखते हैं। अगर आप हर साल की तरह इस साल छठ व्रत नहीं कर पाते किन्हीं भी कारणों से, तब आप दूसरों से ही अपना प्रसाद जो है अर्पित करवाएं। यहाँ तक कि आस पड़ोस में कोई भी व्रती हो या जो व्रतधारी हो उसे अपना प्रसाद दे सकते हैं। आपके बदले छठी मैया को वो ही प्रसाद जो है अर्पित कर सकते हैं। साथ ही साथ आपको जो है उनसे आशीर्वाद ज़रूर लेना चाहिए। इसके अलावा आपको क्या छठ पूजा के समय पर सामग्री का ध्यान रखना चाहिए, क्योंकि छठ पूजा की सामग्री का विशेष महत्व होता है, थोड़ी सी भी भूल चूक नहीं होनी चाहिए। तो प्रसाद रखने के लिए बांस से बनी हुई आप दो या तीन बड़ी टोकरी ले लीजिए, क्योंकि बांस की टोकरी का ही महत्व होता है छठ पूजा में। बांस या पीतल के बने तीन सूप, लोटा, थाली, दूध और जल के लिए ग्लास, नए वस्त्र, साड़ी, कुर्ता पजामा, चावल, लाल सिंदूर, धूप और बड़ा दीपक, पानी वाला नारियल, गन्ना, विशेष तौर पर गन्ना वैसा लें जिसमें पत्ता लगा हुआ हो, सुथनी और शकरकंदी, हल्दी और अदरक का पौधा हरा होगा तो बहुत ही श्रेष्ठ माना जाएगा। नाशपाती और बड़ा वाला मीठा नींबू जिसे हम टाप भी कहते हैं, शहद की डिब्बी, पान और साबुत सुपारी। इसके अलावा कैराव, कपूर, कुमकुम, चंदन और मिठाई जो कि मावे की मिठाई होगी तो बहुत अच्छा रहेगा। खीर, पूड़ी, खजूर, सूजी का हलवा, चावल का बना हुआ लड्डू जो कि विशेष तौर पर एक दिन पहले ही बना लिया जाता है, जिसे हम लड्डुआ भी कहते हैं। इसके अलावा नई सब्जियां भी रखी जाती हैं, जैसे केला, सिंघाड़े, मूली और आप नई सब्जियां जो कि आपके परिवार में रखी जाती हों उन्हें भी विशेष तौर पर रखें, क्योंकि ऐसा माना जाता है नई सब्जियों को रखने से आने वाले पारिवारिक सुख का जो आनंद है वो आप ले पाते हैं तथा आपका परिवार जो है सदैव बढ़ता है तथा फलता फूलता है। इसके अलावा मेरे भाइयों और बहनों, अगर सरकारी नौकरी का सुख प्राप्त करना चाहते हैं, बहुत दिक्कत आ रही है सरकारी नौकरी प्राप्त करने में, या सूर्य आपकी kundli में जो है नीच का है या शुभ फल नहीं प्रदान कर रहा है, तो ऐसी समस्या के लिए आप जो है छठ पूजा के दौरान इन जो ये शुभ दिन है, आप इन दिनों में आप कभी भी जाकर बहते हुए जल में तांबे का एक सिक्का जो है पानी में बहा सकते हैं।
अगर आप किसी गरीब व्यक्ति को इस समय पर तांबे का लोटा, कपड़े या अन्य का दान करते हैं, तब भी आपके जीवन में सरकारी सुख की प्राप्ति होती है। साथ ही साथ अगर सूर्य की तरफ से कोई परेशानी आ रही है या नौकरी नहीं लग रही है तो वो भी जो है अच्छी हो जाती है तथा सूर्य जो है आपको शुभ फल प्रदान करने लगता है। इसी के साथ मैं आशा करती हूँ आज का वीडियो आप सभी को बहुत पसंद आया होगा। आज अपनी वाणी को यहीं विराम देते हुए हम फिर मिलेंगे किसी नए विषय पर चर्चा करते हुए। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद मुझे सुनने के लिए। धन्यवाद दोस्तों।